अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे chicken 65 और इसके लिए हमें चाहिए, मैंने यहाँ पे तीन सौ पचास ग्राम्स boneless chicken लिया है और इस तरह से छोटे पीसेस में कट कर लिया है। One teaspoon red chilli powder, one teaspoon नमक और हम वन टेबलस्पून oil डालेंगे, एक अंडा, three tablespoon cornflour, two tablespoon chicken kebab sixty five masala लिया है, इजीली मार्केट में मिल जाएगा। One teaspoon ginger garlic paste, थोड़ा सा red food colour, one tablespoon vinegar, one tablespoon red chilli sauce. एक बाउल में चिकन लेंगे, नमक ऐड करेंगे, red chilli powder add करेंगे, ginger garlic paste, red chilli sauce add करेंगे, chicken kebab sixty five masala add करेंगे, फूड कलर ऐड करेंगे, कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे, अंडा ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाला अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब विनेगर ऐड करेंगे और one tablespoon oil add करेंगे। फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब अच्छे से रैप करके हम इसको एक घंटे टाइम के लिए फ्रिज में रख देंगे। चिकन अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है। चलिए अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। हल्का सा टर्न करेंगे और इसको थोड़ी देर तक पकने के लिए छोड़ेंगे। यहाँ पे देखिए चिकन कितने अच्छे से पक चुकी है।
चलिए अब हम इसका मसाला तैयार करेंगे और इसके लिए हमें चाहिए half teaspoon black pepper powder, half teaspoon नमक, half teaspoon red chilli powder, cooking के लिए oil, दो हरी मिर्च कटे हुए, वन टेबलस्पून अदरक, वन टेबलस्पून लहसुन, वन टीस्पून ज़ीरा, वन टीस्पून सौंफ, थोड़े से करी पत्ता, तीन सूखे लाल मिर्च, वन टीस्पून ज़ीरा powder, one tablespoon red chilli sauce, one tablespoon lemon juice, one tablespoon tomato ketchup, थोड़ा सा red फूड कलर। एक पैन लेंगे और ऑयल ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे थोड़ा ऑयल ज़्यादा यूज़ किया है, आप चाहें तो कम कर सकते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे, ज़ीरा और सौंफ ऐड करेंगे और अच्छे से तेल में सौटे कर लेंगे। बारीक कटा हुआ अदरक लहसुन ऐड करेंगे, तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अदरक लहसुन का थोड़ा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। यहाँ पे देखिए अदरक लहसुन का कलर चेंज हो चुका है। अब हरी मिर्च ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करी पत्ता ऐड करेंगे, ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे, काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे, रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे। मसालों को अच्छे से तेल में मिक्स कर लेंगे। रेड चिल्ली सॉस ऐड करेंगे, लेमन जूस ऐड करेंगे, टमाटो केचप ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे देखिए मसाला कितने अच्छे से पक रहा है। इसी तरह से हम थोड़ी देर और पका लेंगे। और मैंने यहाँ पे रेड फूड कलर में थोड़ा पानी मिक्स कर लिया है। रेड फूड कलर ऐड करेंगे और इसको भी थोड़ी देर तक पका लेंगे।
चलिए अब हम फ्राई किया हुआ चिकन ऐड करेंगे। मसाले में चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले में चिकन अच्छे से मिक्स हो चुकी है। मज़ेदार chicken 65 बनके तैयार है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें।